Good morning friends. तो Prelims Booster का हम अपना पहला टॉपिक देखते हैं जो कि है मशीन पिस्टल अस्मी। ठीक है, तो ये हमारे डीआरडीओ और हमारे इंडियन आर्मी इन्फेंट्री स्कूल ने, जो माओ में है, उन्होंने मिलके एक फर्स्ट इंडिजिनस नाइन एम एम की मशीन पिस्टल बनाई है। और सिर्फ रिकॉर्ड टाइम में, सिर्फ फोर मंथ्स में इस पिस्टल को बनाया गया है। थ्री डी प्रिंटिंग प्रोसेस का यूज़ करके बनाया गया है इसको। ठीक है, और <clears throat> अस्मी का मीनिंग क्या है? Pride, self respect and hard work. तो इस वेपन का नाम अस्मी रखा गया है। तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, तो पहली बात तो इंडिजिनस है ये, कि हमारी खुद की जो है डीआरडीओ और इंडियन आर्मी इन्फेंट्री स्कूल ने बनाया है इसको। और दूसरा क्या है, एक तो कि इसमें थ्री डी प्रिंटिंग प्रोसेस का इस्तेमाल किया गया है। तो हमको थ्री डी प्रिंटिंग प्रोसेस समझना पड़ेगा थोड़ा सा, क्या होता है कि थ्री डी प्रिंटिंग जो है वो एक एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग का पार्ट है। ठीक है, अब दो तरह की मैन्युफैक्चरिंग होती है। ठीक है, ठीक, एक तो होएगी एडिटिव और एक सब्ट्रैक्टिव। तो सब्ट्रैक्टिव मैन्युफैक्चरिंग पहले आपको मैं समझा देता हूँ कि समझ लो एक पत्थर है, ठीक है, उसमें से अगर आपको एक मूर्ति बनानी है तो आप क्या करोगे, तोड़ तोड़ के, काट काट के जो उसका अननेसेसरी जो उसका पार्ट है उसमें से आप उसको आप हटाओगे, तोड़ तोड़ के आप ऐसे हथौड़े से मार मार के, और फिर एंड में जो एक खूबसूरत सी आप जो उसी पत्थर में से एक मूर्ति बना दोगे। ठीक है, तो उसको हम कहेंगे सब्ट्रैक्टिव मैन्युफैक्चरिंग, क्योंकि उसमें से आप अननेसेसरी चीज़ें निकाल रहे हो, सब्ट्रैक्ट कर रहे हो। ठीक है, एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग क्या होएगी, जिसमें आप ज़ीरो से बनाना शुरू कर रहे हो। ठीक है, आप अगर मूर्ति बनाना चाह रहे हो तो आप बनाओगे ही सिर्फ वो जो है पूरी शेप उसको देके उसके हिसाब से उसको बनाओगे। आप किसी ऑलरेडी बड़े ऑब्जेक्ट से उसमें से सब्ट्रैक्ट करके उसको नहीं बना रहे, आप डिज़ाइन के हिसाब से ही जो है वो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो। ठीक है, तो थ्री डी प्रिंटिंग जो है वो एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग है। तो ये होता कैसे है, मैं इसमें क्या होता है, पहले एक वर्चुअल डिज़ाइन बना दिया जाता है। समझ लो मूर्ति बनानी है हमने, ठीक है, उसका हम हम एक डिजिटल डिज़ाइन बना देंगे कि हमको ऐसी मूर्ति बनानी है। फिर उसके बाद क्या होगा, उस डिजिटल कॉपी को एक थ्री डी मॉडल बनाया जाएगा उसका। ठीक है, उस मूर्ति का एक थ्री डी मॉडल बनाया जाएगा और उस थ्री डी मॉडल को थाउजेंड्स स्लाइसेस में, मतलब एक तरह से जो है हॉरिजॉन्टल लेयर्स जो होती हैं बहुत सारी, उसमें हॉरिजॉन्टल लेयर्स में लाइन, ऐसे लाइनों लाइंस में उसका एक थ्री डी व्यू बनाया जाएगा। फिर उस थ्री जो उन हॉरिजॉन्टल लेयर्स से जिनसे वो मूर्ति बन रही है उसको आप थ्री डी प्रिंटर में अपलोड करोगे और जो वो रिजल्ट ऑब्जेक्ट है वो उन हॉरिजॉन्टल लाइंस को प्रिंट कर देगा एक तरह से, और उन हॉरिजॉन्टल लाइंस की प्रिंटिंग से क्या होगा, थ्री डी प्रिंटिंग ऑटोमेटिकली हो जाएगी और थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर जो है वो बन के बाहर आ जाएगा। ठीक है, तो इसको हम कहते हैं थ्री डी प्रिंटिंग। तो एडिटिव फॉर्म ऑफ मैन्युफैक्चरिंग होती है थ्री डी प्रिंटिंग, तो अब ये याद रखना।
नेक्स्ट टॉपिक हमारा है माइस टूरिज्म। तो गुजरात जो गवर्नमेंट है वो माइस टूरिज्म को अपनी जो है स्टेट में प्रमोट करना चाहती है। तो माइस टूरिज्म क्या होता है? जो बिजनेस टूरिज्म, मतलब कि आपकी जो स्टेट है उसमें मीटिंग्स रखें, इंसेंटिव्स दिए जाएं, कॉन्फ्रेंसेस और एग्जीबिशंस वगैरह जो है बिजनेस हाउसेज जो है, समझ लो कोई भी बिजनेस मीटिंग जो है वो आपकी स्टेट को प्रेफर किया जाए इंटरनेशनली और डोमेस्टिकली दोनों। मतलब कि कोई आ, समझ लो महाराष्ट्र में अगर कोई <clears throat> कंपनी एग्जीबिशन लगाना चाहती है तो वो क्या प्रेफर करे कि हम एग्जीबिशन जो है अपनी गुजरात में लगाएंगे। और इंटरनेशनली भी आप सोचो कि कोई सिंगापुर की कंपनी अपनी एग्जीबिशन या कोई मीटिंग करना चाहती है तो वो गुजरात को प्रेफर करे जो है, क्योंकि उसको इंसेंटिव्स वगैरह वहाँ पर गवर्नमेंट देने को तैयार है, ठीक है। तो इसलिए जो माइस टूरिज्म है गुजरात गवर्नमेंट जो है उसको प्रमोट करना चाहती है अपनी स्टेट में। अब उसके लिए अलग अलग तरह के इंसेंटिव्स रखे गए हैं, जैसा कहा है कि जो इवेंट ऑर्गेनाइजर ऑर्गेनाइजर होगा, जो ऐसी एग्जीबिशन लगा रहा होगा, उसको पर फॉरेन पार्टिसिपेंट जो अगर वो पूरी ओवरनाइट रहेगा जो पार्टिसिपेंट, तो उसको फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर फॉरेन पार्टिसिपेंट मिलेंगे उस ऑर्गेनाइज़र को, ठीक है। फिर फाइनेंशियल असिस्टेंस टू लाख पर इवेंट तक की देने को की बात हो रही है। अलग अलग तरह के स्पेशल इंसेंटिव्स जो है हमारे बिग कन्वेंशन सेंटर्स बनाने के लिए, जैसे कि फिफ्टीन परसेंट कैपिटल सब्सिडी तक देने की बात की जा रही है उसके अंदर। फिर आ, क्यों कहा जा रहा है, क्यों इतने ज़्यादा बिजनेस टूरिज्म को बढ़ाने की बात कर रहे हैं कि उसमें क्या होगा कि जो लोग बिजनेस टूरिज्म के लिए आ रहे हैं गुजरात की स्टेट में, उनके जो है उनका वो कभी अपना प्रोलॉन्ग भी कर सकते हैं स्टे को, क्योंकि वहाँ पर गुजरात में इतनी सारी चीज़ें देखने को हैं, हमारे कल्चर को देखने को है, गुजरात के कल्चर को देखने को है। तो गुजरात गवर्नमेंट क्या चाहती है कि जो वो बिजनेस टूरिज्म है उससे वो नॉर्मल जो हमारा जो रिक्रिएशनल टूरिज्म है या जो कल्चरल टूरिज्म है उसकी तरफ जो है उन बिजनेस जो पार्टिसिपेंट्स होंगे उनको मूव अहेड करवाए, ठीक है, ताकि जो उनके पास बहुत सारी चीज़ें देखने को हैं गुजरात में, उसकी तरफ जो टूरिस्ट अट्रैक्शंस हैं उन की तरफ जो है वो टूरिस्ट को, जो ये बिजनेस टूरिस्ट हैं इनको मूव अहेड करवाए, ठीक है। तो ये है माइस टूरिज्म। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है फॉरेस्ट फायर्स। तो अभी रिसेंटली हिमाचल प्रदेश में इस ईयर बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट फायर्स हुए हैं, तो बट क्या ये फिनोमेना सिर्फ इस ईयर हुआ है, क्या ये एक नॉर्मल फिनोमेना है, ये देखते हैं। तो पहले तो हम देख लेते हैं forest cover of Himachal Pradesh जो है वो ऑलमोस्ट टू थर्ड है, two third of geographical area of Himachal Pradesh जो है वो लीगली फॉरेस्ट है। लेकिन क्योंकि उसमें बहुत सारे जो हमारा फॉरेस्ट है वो स्नो से ढका रहता है, ग्लेशियर्स हैं, कोल्ड डेजर्ट्स हैं या अल्पाइन मीडोज। अल्पाइन मीडोज क्या होती हैं, जो आपके ग्रासलैंड्स होते हैं, ठीक है। तो उससे क्या है कि वो ट्री लाइन के ऊपर हैं, तो इसलिए हम जो इफेक्टिव फॉरेस्ट कवर एरिया जो हमारा है वो सिर्फ 28% है, या फिर 15,434 स्क्वायर किलोमीटर्स का एरिया जो है वो हिमाचल प्रदेश में वो है फॉरेस्ट कवर, ठीक है। और कौन-कौन से पेड़ वहाँ पर या जो हमारा, अ, जो है सबसे ज़्यादा कौन से पाए जाते हैं वहाँ पर कॉमन ट्रीज, चीर पाइन, देवदार, ओक, कैल, फीर एंड स्प्रूस, ठीक है। अब जो इसमें चीर पाइन वाला फॉरेस्ट जो, जो ये ट्री होता है, इसकी वजह से वहाँ पर बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट फायर्स होती हैं, ठीक है, क्योंकि ये बहुत जल्दी आग पकड़ लेता है। जब तक तो बारिश का सीज़न है तब तक तो ऑब्वियसली बात है कि वेट होते हैं तो ये आग नहीं पकड़ते हैं, बट जब ड्राई सीज़न आता है विंटर स्टार्ट होने से पहले, तो ये ड्राई सीज़न में देयर इज़ अ चांस कि ये फॉरेस्ट फायर्स हो जाएंगी, ठीक है। तो ज़्यादातर ये जो फॉरेस्ट फायर्स हैं ये लो और मिडल हिल्स में होती हैं, तो ये क्योंकि वहाँ पर जो ये फॉरेस्ट जो है, ये चीर पाइन के जो फॉरेस्ट हैं वो बहुत ज़्यादा कॉमन है। और इवन जब सर्दियाँ आती हैं तो फॉरेस्ट जो फायर्स हैं वो इवन बड़े जो हायर एरियाज़ हैं जो कि शिमला, कुल्लू, चंबा, कांगड़ा और मंडी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ पर भी ये जो है फॉरेस्ट फायर्स का हमको देखने को मिलता है इंसिडेंस, ठीक है। अब क्यों होती हैं ये फॉरेस्ट फायर्स? पहला तो सबसे पहले देखते हैं नेचुरल कॉज क्या होते हैं कि जो बैम्बू है हमारा, बैम्बू जो है वो रब रब होता है अगर एक दूसरे के साथ, तो उससे क्या होता है चिंगारियाँ निकलती हैं। तो उससे क्या होता है कि आ, क्योंकि ये चीर पाइन अगर उसके आसपास होगा तो वो जल्दी आग पकड़ सकता है, तो उससे क्या होता है कि फायर हैजर्ड्स की जो है आ, हमारा इशू आता है। लेकिन सबसे ज़्यादा कहा जाता है कि ह्यूमन फैक्टर्स की वजह से वहाँ पर फॉरेस्ट फायर्स होती हैं। समझ लो कि वहाँ पर जो ग्रास है वो बहुत ड्राई है, तो कोई छोटा सा स्पार्क भी, इवन किसी ने गलती से मैच स्टिक जला ली, टॉर्च वोट जला ली, या किसी ने सिगरेट तक भी अगर फेंक दी, तो वो भी जो है हमारी ग्रास जो है वहाँ पर वो आग पकड़ सकती है, ठीक है। तो जो ये हमारे ड्राई पाइन है, जो ये हमारा चीर पाइन होता है, तो ये गल ये भी कई बार क्या होता है कि इलेक्ट्रिक पोल पे गिरकर आग पकड़ लेता है, तो उससे क्या होता है कि जो है फॉरेस्ट फायर्स हो सकती हैं। कई बार हमारे जो जो ये ह्यूमंस होते हैं वो अगर माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस गैदर करने जा रहे हैं, लकड़ियाँ लेने जा रहे हैं, तो वो थोड़ा सा रुक जाते हैं वहाँ पर, कभी-कभी खाना बनाने लग जाते हैं, तो कभी-कभी आग जलाकर हाथ सेकने लगते हैं सर्दी सर्दी की वजह से। तो उससे भी क्या होता है कि जो ये फॉरेस्ट फायर ये फैल सकती है अगर उन्होंने वो जलती आग छोड़ दी है या कुछ भी, तो उससे क्या होता है कि देर इज़ अ चांस कि वो फॉरेस्ट फायर में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। फिर स्टबल बर्निंग का भी इशू है, कई बार ड्राई वो जो स्टबल बर्निंग अपने खेत में आग लगाते हैं वो फैल के आगे तक चली जाती है और ड्राई ग्रास जो है वो उसको पकड़ लेती है, उससे धीरे धीरे एडजॉइनिंग फॉरेस्ट में आग लग सकती है। अब इससे डैमेज कितना होता है कि एक तो हमारे फॉरेस्ट अगर जलते जाएंगे तो आपको पता है कि हमारा कितना इन्वायरमेंट का लॉस होगा। फिर हमारी जो ऑर्गेनिक मैटर, जो हमारा जो है टॉप लेयर होती है ऑर्गेनिक मैटर जिसमें होता है, अगर वो बर्न हो जाता है तो उससे क्या होता है कि हमारी जो टॉप सॉइल है जो कि जिसके में ऑर्गेनिक मैटर है वो ख़त्म हो जाएगा। फिर हमारी जो है प्रोडक्टिविटी जो सॉइल की वो डिक्रीज़ हो जाएगी। फिर क्या होता है कि एनिमल्स या जो एग्स लिए हैं वो सब भी जल जाते हैं, तो या फिर जो एनिमल्स हैं वो वहाँ से भाग जाते हैं, तो उससे क्या होता है कि हमारा एनिमल्स का भी लॉस होता है। एनुअल स्टेट को लॉस कितना हो रहा है, वन पॉइंट सेवन करोड़ से साढ़े तीन करोड़ का के करीब का लॉस जो है वो स्टेट को इन फॉरेस्ट फायर्स की वजह से होता है, ठीक है। तो क्या क्या किया जाता है इन फॉरेस्ट फायर्स को रोकने के लिए? फोरकास्टिंग की जाती है फायर प्रोन डेज की। अब जो कैसे की जाती है फोरकास्टिंग, जब ड्राई डेज आने वाले होते हैं तो जो गवर्नमेंट है वो वार्निंग दे देती है कि अब ड्राई डेज आने वाले हैं, तो देयर इज़ अ चांस कि फॉरेस्ट फायर्स जो हैं अब होंगी, तो उसके ऊपर आप नज़र रखो। फिर जो है ड्राई लीटर जो होता है हमारे फॉरेस्ट फ्लोर के ऊपर, जो ड्राई ग्रास है उसको साफ़ किया जाता है ताकि जो है किसी भी तरह से वो आग ना पकड़ पाए। लाइन फायर लाइंस बनाई जाती है, मतलब क्या होता है कि एक फॉरेस्ट में अगर बहुत सारे पेड़ हैं जो कि आग पकड़ सकते हैं, उसके बीच में गैप दे दिया जाता है ताकि अगर आग लगे तो वो नेक्स्ट आगे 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 फैलती ना रहे, ठीक है। अर्ली डिटेक्शन और क्विक एक्शन किया जाता है फायर फाइटिंग स्क्वाड से, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर 1999 से स्टेट गवर्नमेंट क्या कर रही है कि कुछ एक्टिविटीज़ को रोका जा रहा है, कि जैसे कि lighting a fire near the forest, burning agriculture stubble या फिर जिसको हम घसनीज भी कहते हैं, और इन्फ्लेमेबल फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है उसका उसको स्टोर करना। मतलब स्टैकिंग का मतलब क्या होता है, स्टोर करके रखना। मतलब समझ लो आपने देखा होगा ना कि बहुत सारी घास स्टोर करके रख लेते हैं वो, जो एक तरह से वो जैसे जो हम कहते हैं कि डंगरों को खिलाने के लिए घास स्टोर करके रखते हैं, तो वो भी जो है वो आग पकड़ सकती है, तो इसलिए उसको भी बैन किया हुआ है कि नहीं आपको ऐसे नहीं करना है उस सीज़न में, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट केव पेंटिंग। अभी रिसेंटली सुलावेसी आइलैंड है जो इंडोनेशिया का, वहाँ पर 45,000 साल पुरानी जो है ओल्डेस्ट हमारी जो नॉन केव पेंटिंग वहाँ पर मिली है। तो ये सुलावेसी रीजन जो है ये एशिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में है, इंडोनेशिया का पार्ट है ये आइलैंड ग्रुप, और वहाँ पर ये पेंटिंग मिली है। तो ये एक हमारे को वाइल्ड बोर की पेंटिंग मिली है और ये वर्ल्ड का ओल्डेस्ट सर्वाइविंग रिप्रेजेंटेशनल इमेज है एक एनिमल की। तो ये एक लाइमस्टोन केव थी, वहाँ पर इनको जो है आर्कियोलॉजिस्ट को ये पेंटिंग मिली है। सुलावेसी आइलैंड जो है वो ओल्डेस्ट जो है रॉक आर्ट का हमारे वर्ल्ड में एक तरह से जगह है वो। और यहाँ पर जो हमको पेंटिंग मिली है उससे पहले जो ओल्डेस्ट हमारी पेंटिंग थी वो हमें यूरोप में मिली थी, जो कि चौदह हज़ार से इक्कीस हज़ार साल पुरानी थी। तो उसको हम सबसे पहले ओल्डेस्ट मानते थे, लेकिन अब ये जो हमको मिली है ये ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव थाउजेंड साल पुरानी है, ठीक है।
तो एक टर्म इसमें यूज़ की गई है होमिनिन्स। अब होमिनिन्स कौन से होते हैं? जो हमारे मॉडर्न ह्यूमंस, जो हम सब हैं, आप, आप और मैं हैं, इससे जो पिछले हमारे एंसेस्टर्स थे, हमारे जो इमीडिएट एंसेस्टर्स थे जो हमारे, उनको हम कहते हैं होमिनिन्स, ठीक है। जो सबसे पुराने तो आपको पता ही है होमोसेपियंस कहते हैं उनको, लेकिन जो हमारे से पिछले थे उनको हम होमिनिन्स कहते हैं, जो कि दो लाख से जो तीन लाख साल पुराने हैं हमारे अभी अब आज के कंपैरिजन में दो लाख से तीन लाख साल पुराने हैं, ठीक है। जो मॉडर्न ह्यूमंस हैं वो तो हमारे सत्तर हज़ार से एक लाख साल पहले आए हैं, मतलब अफ्रीका से हम माइग्रेट होने शुरू हुए थे, हम सब जो अब जितने भी हैं हम सब अफ्रीका से माइग्रेट होके आए हैं। लेकिन हमसे पहले जो हमसे हमारे एंसेस्टर थे वो दो हम आज से दो से तीन लाख साल पुराने जो थे उनको हम होमिनिन्स कहते हैं, ठीक है। तो ये सोचा जा रहा था कि क्या ये पेंटिंग उन्होंने बनाई है, but it's not yet clear कि ये किसने uh, बनाई है पेंटिंग। तो अभी तक ये क्लियर नहीं है कि होमिनिन्स जो हैं हमारे वो कब सुलावेसी आइलैंड में जो है, या आई मीन होमिनिन्स नहीं है, जो हम मॉडर्न ह्यूमंस हैं, हम हम कब जो है सुलावेसी को हमने कॉलोनाइज़ किया। तो ये मॉडर्न ह्यूमंस ने ही पेंटिंग बनाई होगी, क्योंकि हम देख रहे हैं फोर्टी फाइव थाउजेंड साल पुरानी, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड साल पुरानी तो मतलब मॉडर्न ह्यूमंस ने ये पेंटिंग बनाई है। चलो नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं एडल्ट्री। एडल्ट्री का टॉपिक आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये 2018 में इसको डीक्रिमिनलाइज किया गया है। तो डीक्रिमिनलाइज क्यों किया गया है? Because it was found to be unconstitutional, और इसमें कहा गया था कि ये विमेन के अगेंस्ट है। अब एडल्ट्री पहले आपको मैं दिखा देता हूँ कि होता क्या है, उसके बाद we will discuss this topic, ठीक है। जो हमारा सेक्शन 497 था आईपीसी का, वो कहता था कि अगर कोई भी मैन, ठीक है, अब इसमें जो है पर्सन वैसे यूज़ किया है, बट आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि कोई भी मैन अगर किसी विमेन के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है या सेक्सुअल रिलेशंस इस्टेब्लिश करता है और उसको ये पता है कि वो जो विमेन है वो मैरिड है, तो that person is doing, that person जो है वो पर्सन एक तरह से चीट कर रहा है जो उस विमेन के हस्बैंड के साथ, ठीक है। अगर एक पर्सन मतलब एक विमेन के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहा है और उसे ये पता है कि वो विमेन जो है वो मैरिड है, तो वो पर्सन उसके जो जो उस विमेन के हस्बैंड के साथ एक तरह से चीटिंग कर रहा है, तो उसको हम कहते थे एडल्ट्री, ठीक है। तो अब इसके अंदर ये इसको डीक्रिमिनलाइज क्यों किया गया? क्योंकि ये कहा गया कि women is not a property of her husband, ठीक है। तो इसके अंदर क्योंकि अजम्पशन क्या ली जा रही थी कि विमेन को नहीं चीट कर रहा वो, वो जो पर्सन है वो उस जो दूसरे उसका जो हस्बैंड है उसको चीट कर रहा है, as if that women is a property of of her husband, ठीक है। तो इसलिए इसको एंटी लॉ कहा, एंटी विमेन कहा गया इस एक्ट को। और इसको जो जस्टिस दीपक मिश्रा जी थे हमारे उस टाइम पे सीजीआई, उन्होंने कहा कि that this law is anti women और इसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया, ठीक है। अब इसको क्यों एंटी विमेन कहा गया?
इसके अंदर जो वो वाइफ होगी, ठीक है, उसको कभी भी पनिशमेंट नहीं देने की बात हो रही थी, ठीक है, कि उसको नहीं चीटिंग, उसको जो है उसकी कंसिडरेशन भी नहीं ली गई थी। अब सिमिलर इस सिचुएशन को आप अलग कर, उल्टा करके देखो कि एक हस्बैंड के साथ अगर एक अनमैरिड, एक अनमैरिड विमेन अगर एक पर्सन के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रही है, सेक्सुअल रिलेशंस में है मतलब, तो वो जो है वो उस हस्बैंड की जो वाइफ है उसके साथ धोखा नहीं कर रही, ठीक है। तो ये एक तरह से एक हमारी जो हिपोक्रेसी आ गई, हमने मतलब विमेन जो है उसको कहा कि वे-, एक अनमैरिड विमेन एक, अ, मैरिड मैन के साथ अगर रिलेशन में है और उस मैरिड मैन की जो वाइफ है उसके साथ भी तो सिमिलर सिचुएशन होनी चाहिए थी ना, अगर मतलब हम सिचुएशन जेंडर न्यूट्रल होके सोचें, but no, this law did not identify a women as a, uh, victim. तो इसका मतलब ये लॉ जो था वो एंटी विमेन था, ठीक है। सिर्फ ये मैन को ही कहता था कि मतलब एक, एक अगर आदमी जो है वो किसी के साथ, अ, रिलेशन में है तो वो उस पर, उस मैरिड विमेन के जो हस्बैंड है उसके साथ चीटिंग कर रहा है। अब अगर ये इसको हम उल्टा कर दें तो उसको वो उसको रख-, उस चीज़ को रिकॉग्निशन नहीं दी थी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या कहा गया था इसमें कि क्या वो जो विमेन, जो मैरिड विमेन है वो क्या प्रॉपर्टी है उस अप-, अपने हस्बैंड की, क्या ये, इस, ये ऐसे आर्गुमेंट्स दिए गए, तो इसको डिक्रिमिनलाइज किया गया, ठीक है। और जैसा आपको मैंने बताया कि मैन की जो वाइफ है, ठीक है, जो अब समझ लो मैन, एक मैन है जिसका जैसा मैंने आपको पहले एग्जांपल दिया, एक अनमैरिड वुमेन एक मैन के साथ, एक मैरिड मैन के साथ, एक अनमैरिड वुमेन एक मैरिड मैन के साथ अगर रिलेशंस बना रही है, तो क्या उस मैरिड मैन की वाइफ को भी तो राइट नहीं होना चाहिए कि वो उस अनमैरिड वुमेन के को, अ, चीटिंग के लिए प्रोसिक्यूट कर, कर सके इस लॉ के अंदर? But no, there was no such right. और सिर्फ एक मैन को ही विक्टिम और एक मैन को ही कल्प्रिट माना जा रहा था, तो एक तरह से ये एंटी विमेन ये एक लॉ था, ठीक है। इसको इसलिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने डिक्रिमिनलाइज कर दिया, इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने उसमें क्या कहा था कि as if the consent of the husband, अगर मतलब इसमें इसका मतलब क्या हुआ इस लॉ का कि अगर तो एक अनमैरिड मैन उस, उस विमेन जो जिसकी शादी हो चुकी है, जो मैरिड वुमेन है, अगर वो उसके पर्सन उसके हस्बैंड के साथ कंसेंट ले लेता है तो वो उसके साथ उस, उस विमेन के साथ रिलेशन में जा सकता है। मतलब कि जैसे कि वो उस जो वो हस्बैंड है वो उसकी जो उसकी वाइफ है वो उसकी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि दैट्स नॉट इंडियन मोरालिटी, तो ये सही नहीं है। Each partner of the marriage has equal responsibility, ठीक है। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसको कहा कि ये विमेन के अगेंस्ट है। अब हम देखते हैं अपना टॉपिक है क्या। सुप्रीम कोर्ट में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक, अ, कहा है कि जो आर्म्ड फोर्सेस पर्सोनल है उनको एग्जेम्प्ट किया जाए जो जजमेंट हमारी डिक्रिमिनलाइज कर रही है एडल्ट्री को। मतलब एक तरह से क्या कह रही है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस कि दोबारा क्रिमिनलाइज कर दिया जाए एडल्ट्री को ओनली फॉर आर्म्ड फोर्सेस। ऐसा क्यों कह रहे हैं, क्या रीज़न दे रहे हैं हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस कि जो, अ, आर्मी पर्सोनल है वो चैलेंजिंग कंडीशंस में काम कर रहे होते हैं दूर अपनी फैमिली से, तो उनके दिमाग में हमेशा एक डर बना रहेगा कि उनकी फैमिली कहीं किसी अनटूवर्ड एक्टिविटी में एंगेज ना हो जाए, ठीक है। तो इसलिए जो है एडल्ट्री जो है उनके लिए आप बना के रखो, उन उस चीज़ को हटाओ मत, ठीक है, उनको एक एग्जाम्पशन दे दो। और दूसरा उन्होंने बोला है कि जो पर्सोनल है आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के, वो एक डिस्टिंक्ट क्लास हैं। क्यों? क्योंकि वो अलग स्पेशल लेजिस्लेशन से गवर्न किए जाते हैं, आर्मी एक्ट, नेवी एक्ट और एयरफोर्स एक्ट से। दूसरा, ये जो हमारे आर्म्ड पर्सोनल हैं, इनके फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो एज सच नॉर्मल सिटीज़न के जैसे नहीं होते, उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, वो फंडामेंटल राइट्स को क्लेम नहीं कर सकते जो आर्म्ड फुल आर्म्ड पर्सोनल होते हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि आर्टिकल 33 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि जो ये हमारे जो आ, आ, हमारी जो आर्म्ड पर्सोनल हैं, इनके जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो जो है सैक्रोसैंक्ट नहीं है, उसको वायलेट किया जा सकता है। उनकी सर्विस कंडीशंस को देखते हुए जो गवर्नमेंट है उनके फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर सकती है, ठीक है। <clears throat> तो ये आर्गुमेंट्स दिए गए हैं और कहा है कि अगर अगर समझ लो, ये लाइन देखो, In cases of adultery, even if there is a charge against the accused, an argument can be raised that we are circumventing the law and what could not be done directly is being uh, done through these acts. मतलब अगर एडल्ट्री uh, का कोई केस मिलता है uh, एक तरह से अगर इन आर्म्ड फोर्सेस में, तो जो आर्ग्यूमेंट दिया जा सकेगा उस पर्सन के जो ये एक्ट कमिट कर रहा है, वो कहेगा कि I am just following the law. तो ये एक तरह से इनडिसिप्लिन लाएगा इस आर्म्ड फोर्सेस में। तो इसलिए जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है वो कह रही है कि आप इसको आर्म्ड फोर्सेस को इस चीज़ से एग्जाम्प्ट कर दो, ठीक है। तो ये हमारा आज का टॉपिक था आर्म्ड एडल्ट्री का। तो हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, a strong India would act as counter balance to China. ये यूएस ने कहा है। अब यूएस में ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन एक तरह से जा रही है, बाइडन की जो हमारे प्रेसिडेंट बाइडन की एडमिनिस्ट्रेशन है वो आने वाली है, इनकमिंग एडमिनिस्ट्रेशन है। तो जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने एक डॉक्यूमेंट को, एक सेंसिटिव डॉक्यूमेंट को डीक्लासीफाई किया है जो उनकी इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को दर्शाता है, ठीक है। और उस उसको उसके अंदर क्या क्या कह रहे हैं डॉक्यूमेंट में क्या कहा जा रहा है कि यूएस इंडिया को एक प्रेफर्ड पार्टनर मान रहा है सिक्योरिटी इश्यूज़ के लिए, ताकि दो ये दोनों इंडिया और यूएस कोऑपरेट कर सकें मैरीटाइम सिक्योरिटी और चाइना के इन्फ्लुएंस को South Asia, South East Asia और other regions of mutual concern में कॉम्बैट करने के लिए इन दोनों का पार्टनरशिप करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और वो बॉर्डर डिस्प्यूट के कंटेक्स्ट में भी कह रहा है कि यूएस को इंडिया को हेल्प करना चाहिए ताकि इंडिया जो है वो एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बन जाए एशिया में, और स्ट्रॉन्ग इंडियन मिलिट्री जो है वो यूएस के साथ कोलैबोरेट करने के लिए रेडी रहे, ठीक है। फिर वो कह रहे हैं कि एनहांस डिफेंस कोऑपरेशन और इंटरऑपरेबिलिटी। इंटरऑपरेबिलिटी क्या होता है कि इंडियन जो हमारी डिफेंस फोर्सेस हैं और जो यूएस की डिफेंस फोर्सेस हैं वो एक दूसरे के साथ ऑपरेट कर सकें, कोई भी लॉजिस्टिक्स जो है वो प्रॉब्लम ना आए, मतलब कि कोई ऐसी ऐसी इक्विपमेंट ना हो जो यूएस के पास है और इंडिया के पास नहीं है तो हम ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं, तो उसकी वजह से इंटरऑपरेबिलिटी दोनों में होनी चाहिए। दोनों की जो सिस्टम है, डिफेंस के सिस्टम्स हैं, वो एक दूसरे के साथ कांटेक्ट करने के लिए भी रेडी होने चाहिए, ठीक है। और वो कह रहे हैं कि इंडिया को सपोर्ट देना, हमको जो हमारे इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के मुताबिक इंडिया को सपोर्ट देना मिलिट्री, डिप्लोमेटिक और इंटेलिजेंस चैनल से, ताकि जितने भी जो चैलेंजेस हैं, कॉन्टिनेंटल चैलेंजेस, मतलब जो बॉर्डर डिस्प्यूट ऑफ चाइना है, एक्सेस टू वाटर है, जो इस तरह की जो ब्रह्मपुत्रा वाला हमारा डिस्प्यूट है, और जो रिवर जो डाइवर्ट कर देता है चाइना चाइना इन सब चीज़ों के लिए इंडिया को मिलिट्री, डिप्लोमेटिक और इंटेलिजेंस चैनल्स का सपोर्ट देना ज़रूरी है, यूएस का एक मानना है ऐसा। और अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं इसमें, यूएस इंडिया की जो हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, जिसमें हम अपने एशियन के साथ है, हम रिलेशंस बनाना चाहते हैं, हमारे नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करना चाहते हैं, तो उस पॉलिसी को भी सपोर्ट कर रहा है। और वो कह रहा है कि इंडिया जो है उसको एक लीडिंग ग्लोबल पावर बनाने में हमको हेल्प करना पड़ेगा, ताकि यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया का जो विजन है इंडो इंडो पैसिफिक का, उसमें इंडिया एक क्रेडिबल पार्टनर बन सके। एक strong India would act as a counter balance to China, ये कहा जा रहा है इस स्ट्रेटजी में। और छोटी छोटी और भी ऑब्जर्वेशन है, जैसा कि रशिया को कहा जा रहा है कि रशिया जो है वो एक मार्जिनल प्लेयर है इस रीजन में as compare to US, China and India. कौन से रीजन में? हमारे एशिया के रीजन में। अब ये कहा जा रहा है कि ये जो डॉक्यूमेंट है ये एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट था, लेकिन इसको डीक्लासीफाई क्यों किया गया? ताकि जो ये यूएस की पॉलिसी है, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है, इसको आने वाली एडमिनिस्ट्रेशन वो है उसको फॉलो कर सके, ठीक है, ताकि अमेरिकन लोगों को पता हो कि और उनके अलाइज को और उनके पार्टनर्स को, अमेरिकन के अलाइज को और पार्टनर्स को पता हो कि कि US is committed towards its Indo towards its Indo Pacific strategy और रीजन ऑफ जो जिसमें वो कह रहे हैं कि फ्री एंड ओपन फ्यूचर होना चाहिए इस इंडो पैसिफिक रीजन का। तो इसके लिए जो है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने भी इस चीज़ को जो है कवरिंग नोट लिखा है इस डॉक्यूमेंट के ऊपर कि हमारी कमिटमेंट जो है इंडो पैसिफिक के लिए हमारे लोगों को भी पता हो, हमारे जो अलाइज हैं उनको भी पता रहे कि हम we are committed to Indo Pacific region, ठीक है। तो ये हमारे आज के टॉपिक्स थे, इस पर आप MCQs कर लेना। और आज हमने जो है सेकेंड वीक ऑफ जनवरी के लिए जो हमारी कंपाइलेशन है वो भी हमने Telegram Group में शेयर किया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। We'll meet next time with new topics. Until then, goodbye and take care.